हलो बच्चो कैसे आप लोग दो देखो आपके लिए हम NEET 2020 फाइनल टच NCRT बाइलोजी लेके आए ठीक यहाँ पर हम क्या करेंगे NCRT के सारे लाइन जो भी आपके इंपोर्टेंट है वो एक्स्प्लेन करेंगे जो कि आपके इंटरेंस में NEET में डाइरेक्ट पूछा जाएगा उनके बारे में इंपोर्टेंस ओफ एंसी आइटी हम बताएंगे और एंसी आइटी के किस पेस से कौन सा सवाल पूछा गया किस लाइन से सवाल बना है ठीक तो यह देखो पहला जो हमें स्टार्ट कर रहे हैं फास्ट चैप्टर है क्या दी लिविंग वॉल्ड अब इसको हमने पार्ट में कर लिया पारट वन पारट व्वाट थू आगर बात करेंगे तो चलो यहाँ पर स्टार्ट करते हैं हम देखते हैं कि किस page से page number one से क्या पूछेगा page number two से क्या पूछेगा इस तरीके से और क्या पूछा जा चुका है सारे question हम बताएंगे कि आपके NEET में किस page से कौन से question पूछे गए हैं और आपके NCIT का कौन सा line आपके लिए important है चलो start करते हैं तो देखो आईए तो देखो यहाँ पर जो यह first page हो गया अब यहाँ पर क्या है diversity in living world हम बात करेंगे तो यहाँ से जो सबसे important बात जो होगी वो देखिए क्या है बहुत सारी बाते लगी हैं हर एक बात आपके लिए important है नहीं है to begin much later in human society तो इस चीज को हम बोलते क्या है anthropology क्या बोलेंगे anthropology that means study about human and human origin and evolution बात करेंगे clear यह चीज अब next देखो क्या है जो आपका है यहाँ से society which indulged in anthropocentric view of the biological register limit progress in the biological knowledge तो यहाँ पर यह important है तो यह सवाल आपसे पूछ सकता है कि यह क्या include कर रहा है यह बात important है ध्यान रखिएगा clear तो यहाँ से यह चीज आपके लिए important हो गया अब चलो हम next page की तरह बढ़ते हैं तो देखो next page में आ गया earnest mayor आ गया कोन आ गया earnest mayor तो देखो हम बात करेंगा earnest mayor के बारे में क्या क्या सवाल आपसे पूछा जा सकता है तो देखो earnest mayor सबसे पहली बात आपसे यह नहीं पूछेगा कि कब पैदा हुए कहां हुए यह सब नहीं हाँ यहाँ जो आपसे पूछेगा तो देखो यह क्या है Darwin of 20th century बोला गया इनको और इनने कहां रखा गया was one of the hundred greatest scientist of all time यह बात important है दियान रखिएगा next हम बात करें तो इनको क्या किया गया assuming the title Alexander Agis Professor of Zoology Emeritus यह चीज तो ऐसा नाम है पूछ सकता है ठीक है आई अब next हम बात करें कि यहाँ से जो सवाल पूछेगा तो देखिए इनके career में 80 years of career इनका research कहां कहां था तो देखिए एक तो क्या हो गया anthropology हो गया दूसरा taxonomy, क्या है zoo geography, evolution, systematics and history and philosophy of biology तो यह important है, पूछ सकता है कि किस-किस में इनका research था और किस में नहीं था ऐसे भी सवाल बन जाएगा समझ में आ रहा है बच्चे, द्यान रखिएगा, आओ चलो आगे बढ़ते हैं, क्या सवाल पूछा जा सकता है तो देखो, red हम आपको बहुत जादा important बताएंगे, बागी क्या है, normal important होगा ठेक, तो यह ध्यान रखिएगा, कौन सा marker, किस चीज के लिए, clear, तो चलो अब हम next हम बात करें तो हाँ, देखो यहां से और सवाल क्या बन सकता है हाँ, तो यह क्या है, accepted चलो, यह अटाते हैं हम, आगे चलो, जल्दी से आते हैं, क्या क्या गया, accepted definition of biological species तो चलो हम यहां पर एक बात-बात करें, biological species कहने का मतलब यहां पर क्या हो गया तो देखिए, क्या हो गएगा, तो यहां पर ऐसे बोलेंगे, biological definition जो था, किसने दिया, Ernest Mayor ने, इससे जो सवाल डैरेक्ट देखो ऐसे बोलता है reproductive isolation तो देखो, reproductive isolation मतलब हमने अलग कर दिया, reproductive isolation कहने का मतलब a group of organism which can interbreed among themselves to produce fertile of spring clear, fertile यह, अब क्या है, particular geographical area में पर रहे हैं, अब उनमें कुछ barrier आगया physical, chemical और यह barrier आगया, ठेक है, तो उसकी वजा कर वो आपस में मेटिंग नहीं कर पा रहे हैं वो अलग-अलग species का लाएंगे, ठीक है, तो biological definition of species किस ने दिया, आपको Ernest Mayor species term किस ने दिया, genre यह आपको याद रखना है, taxonomical definition किस ने दिया, careless linear, जहाँ पर बोला, smallest unit of classification समझ में आ रहा है, that means smallest taxon, यह बात अपनोट करते चलिएगा, जो हम आपको बता रहे हैं, चलो अब next जो पूछ सकता है, वो important, देखो क्या है, regarded, क्या है, as a triple crown of biology biology, ठेक है, अब वो देखो, यह तीन अलग अलग फिर में, इनको क्या मिला, prize मिला, तो वो देखिए, क्या-क्या है, हम बात कर लें, तो यह तो यह क्या हो गया, this, ब्रेंजल, प्राइज, इस एर, इंटरनेशनल प्राइज, biology में, ठेक, और क्या हो गया, क्या है, क्रैफोर्ड, प्राइज, क्लियर, अब यह क्या, पूरे 100 साल कंप्लीट करके, इनका death हो गया, क्लियर है, तो यह सारी important है, यहां से सवाल पूछे जा सकते हैं, तो चलिए, आपको एक बात हम बता दें, यहां रखिएगा, species term किस ने दिया, जॉन, रे ने दिया, क्लियर, यह दियान रखिएगा, अब यहां लिख दें हम, taxonomical definition of species, sorry, species, ठीक है, किसने, careless, linear, यहां रखिएगा, careless, linear ने दिया, clear, यह बात ध्यान रखिएगा, चलो, next page के दरफ हम बारते हैं, तो देखो, अब आगए, यहां पर क्या है, कि बातें दे रखिए, यह कोई बात important नहीं है, आपको यहां पर से, तो चलो, next page पर आते हैं, direct हम, तो देखो, यहां पर दे रखा है, what is living, living के अंदर क्या-क्या criteria होगा, क्या-क्या features होगे, तो उनके बारे में बात करें, तो देखो, आप से direct सवाल पुछ देगा, distinctive characteristic exhibited by living organism, तो पहला हो गया growth, दूसरा हो गया reproduction, तीसरा ability to sense environment, clear, समझ में आ रहा है, तो यह था, that means stimulus, consciousness, अब अगला इसको कह रहा है, कि आगे हम कोई बात करें, तो वो क्या होगया, metabolism, फिर क्या होगया, ability to self-replicate, आजो ठीक है, self-organize होगया, clear, यह सारी चीज़ें, इसमें आती है, important है, ध्यान रखिएगा, अब इसमें क्या होगा, देखो, यहाँ पर, आप याद रखिएगा, growth and reproduction, ठीक, यह क्या है, non-defining, ठीक है, और non-defining criteria, for being living, देखो, next, metabolism, consciousness and, क्या होगया, self-organization, तो यह क्या होगया, यह तीन, defining feature of living, clear, और यह non-defining feature of living, clear, तो यह बात आपको ध्यान में रखना है, okay, तो यह ध्यान रखिएगा, चलो, तो यहाँ पर हमने बताया, अब इसी चीज़ को हम आगे start करते हैं, clear, तो चलो, क्या-क्या होगा, वो सारी चीज़ें हम देखते हैं, तो चलिए next page की तरह पढ़ते हैं, यहां तक clear है, आज़ो, तो देखो, अब बच्चों देखो क्या है, कि अब यहाँ पर दे रखाए, चलो, पीछे आते हैं पहले, क्या था, हाँ, यह बात देखी, क्या लिखा है, क्या है, आज़ो, क्या है, अब multi-cellular organism, ध्यान रखिएगा, multi-cellular organism, growth by cell division, growth by cell division, अब आगे देखो, यहाँ पर आपको पता होना चाहिए, growth कई type का होता है, क्या होता है, limited और unlimited, that means plant में unlimited और animal में limited, that means plant में continuous throw out the life होगा, और animal में up to the certain age, तो उसको हम limited, defining, limited, determinant बोलते हैं, clear, तो यह चीज़ ध्यान रखिएगा, और आगे देखो, तो क्या लिखा होगा है, in plants, the growth by cell division occur continuously throw out life spent, in animal, the growth is seen up only to a certain age, that means, याद रखिएगा, animal में क्या हो गया, तो यहाँ पर हम लिख देए, plant में क्या होगा, continuous growth, clear, animal में बोलेंगे, क्या, limited growth, और continuous को उपर, unlimited, indeterminate, और इसको determinant, clear, आजो, next हम बात करें, तो देखो, यहाँ पर unicellular organism, आगे देखो, unicellular organisms, also grow by cell division, clear, अब देखो, जो सवाल पूछेगा, यहाँ से देखो, one can easily observe that, in vitro, in vitro एक साथ है, culture by simply counting the number of cells under the microscope, clear, यह चीज़, तो in vitro में कैसे आप देखेंगे, microscope के अंदर, उनके number of cell देखेंगे, clear, देखो, in majority of animals and plants, हाँ, यह बात आपके लिए क्या हो गया, important, तो देखो, in majority of animals and plants, growth and reproduction, और the multiple exclusive event, आज और next हम बात करें, तो यहाँ पर देखिएगा, यह सारी चीज़े important थे, तो देखो, अब क्या है, growth हम बात करें, living और non-living, तो living में growth from inside body, that means internal growth, that is also called intrinsic growth, but in non-living growth from outside body, that means accumulation of mass on surface, तो उसको हम external growth और extrinsic growth बोलेंगे, तो हमने बताया था, growth is a non-defining criteria, but intrinsic growth is defining criteria for living, यह बात याद रखिएगा, तो देखो, यहाँ दे रखा है, क्या है, चलो, देखो, क्या है, हाँ, increase in body mass, body mass considered as a growth, that means non-living object also grow, ठेक है, by increase in body mass is a criteria for growth, जैसे example, देखो, क्या है, mountain हो गया, builder हो गया, sand wound हो गया, grow करता है, however, in this kind of the growth exhibited by non-living, कैसे, by accumulation of, ध्यान रखिएगा, ठीक है, surface पे material को accumulate करके, clear, यह बात important, ध्यान रखिएगा, चलो बच्चो, आगे बात करें, तो देखो, in living organism, growth is from, आगे है, important, क्या बुलिएगा, क्या है, in living organism, growth from inside body, आपके M's में यह सवाल पूछावा, और यह important है, ध्यान रखिएगा, आईए, therefore, growth को क्या बलेंगे, non-defining, the growth therefore cannot be taken as a defining, तो आपको important यह बात, cannot be taken as a defining property of living, clear, यहां तक कोई problem, नहीं, ध्यान रखिएगा, आईए, that organism, क्या है, grow नहीं करते हैं, तो चलो, हम next page की तरह बढ़ते हैं, आईए, अब आगे है, reproduction likewise is a characteristic of living organism, yes, reproduction is also a characteristic of living, but not defining, मतलब non-defining है, कैसे, तो अब यहां से एक बात याद रखिएगा, reproduction is essential for continuity of species, but not essential for continuity of particular life, a particular person can survive without reproduce, ठेक है, for the continuity of particular species, reproduction must, ठेक है, important है, यहान रखिएगा, आईए, तो इस चीज़ बात करें, अब यहां से देखो, क्या-क्या सवाल पुछेगा, in multi-cellular organism, reproduction, refer to the production of, क्या दे रखा है, production of, तो यहां देखिए, इसको हम क्या करें, इस तरह से ज़्यादे important नहीं है, तो in multi-cellular organism, reproduction, refer to the production of progeny, ठेक है, अब उनमें क्या होगा, क्या दे रखा है, features, क्या है, more or less similar to those, तो यह किसको explain कर रहा है, यह किसको sexual reproduction, तो आप बोला है कि यह asexually reproduced भी कुछ होते हैं, तो organism reproduced by asexual means also, ठेक है, अब यहां से आपको important आ गया, ठेक है, तो देखिए, आब यहां से, यह बात, क्या है, important, तो क्या बात करेंगे, देखिए, क्या दे रखा है, fungi multiply, ठेक है, and spread easily through the due to million, क्या बात करेंगे, million asexual spore, ठेक, तो हम क्या बात करेंगे, देखो यहां से, fungi में spore formation बात करेंगे, क्या करेंगे, spore formation, चलो, next हम बात करें, organism, अब देखो क्या है, east हो गया, और क्या हो गया, hydra, क्या है, hydra, ठेक है, अब इसमें क्या देख रहे हैं आप, budding, तो आप क्या लिखेगा, east, hydra, जिसमें क्या है, budding, क्लियर है, budding, चलो, अब next हम बात करें, तो यहां पर यह भी important है, planaria, जिसमें क्या रहा है, true regeneration, तो क्या लिखेदें, planaria, जहां पर true regeneration, क्लियर है, true regeneration हम बात करेंगे, चलो, आगे हम next बात करें, अब देखो, जो बहुत ज़्यादे important है, आप से यह सवाल जो पूछा, अब regeneration के बारे हम बुला, fragmented organisms regenerate the most, क्या है, lost part of its body and become a new organism, clear, तो देखो, next जो सवाल पूछा, आपके need 2019 में पूछा, वो यह है, यह बहुत ज़्यादा important, तो देखो, fungi, filamentous algae and protonema of most, all, इन में similarities क्या थी, तो यह सब क्या है, reproduced by fragmentation, तो यह दियान रखिएगा, reproduced by fragmentation, तो यह बात important, आप से पूछा गया है, आगे चलो हम बात करें, तो when in some unicellular, आगे हम बात, क्या है, देखो, unicellular organism, like, क्या है, bacteria हो गया, unicellular algae हो गया, amoeba, reproduction is synonymous with, क्या है, growth, that means increase in number of cell, clear, यह चीज़, अब इसको हमने आगे भी पढ़ ला था, growth, क्या है, already defined growth as a equivalent to increase in number or mass, clear, तो देखो, यहाँ पर, अब हम बात करेंगे, single cellular, single cell organism, we are not very, हाँ, बुछेगा, किसमे clear, आप नहीं है, we are not very clear about the uses of the two term, that is growth and reproduction, किसमे, unicellular organism, clear, ध्यान रखिएगा, important, अब आगे बात करें, तो कुछ ऐसे organism भी हैं, जो living है, बट reproduce नहीं करते, तो जैसे देखे, क्या mule हो गया, worker भी हो गया, infertile human couples, यह भी क्या reproduce नहीं करते, इसलिए हम बोलते, reproduction is also non-defining, तो इसलिए क्या बोला, reproduction, क्या बोलिएगा, बोलो, क्या reproduction is not an exclusive event of living organism, कि लिए ध्यान रखिएगा, important है यह बात, आईए, चलिए हम next बात करें, वो क्या है, another characteristic that is metabolism, तो अब हम बात कर रहें, metabolism की तरफ, तो metabolism जो है, वो क्या है, क्या-क्या, तो देखे, पहली बात तो आप यह देखे, क्या लिका है, all living organism are made up of chemicals, सारे living organism chemical से बने हैं, these chemicals are small भी हो सकते, big भी हो सकते, belonging to the various class, size, function, etc are constantly being made and changed in some other biomolecules, अब biomolecules कहने का मतलब carbohydrate, protein, fat, lipid, oils, ठेक है, अब देखे, इधर क्या है, these conversions are chemical reaction और metabolic reaction, these are thousands of the metabolic reaction occurring simultaneously inside all the living organism, organism, be they, आगे देखे, क्या लिखा है, unicellular और multicellular, that means metabolism किसमे होगा, चाहे वो unicellular organism हो, चाहे वो multicellular, अब multicellular बात करें, तो चाहे वो plant हो, animal हो, fungi हो, unicellular बात करें, microbes हो, exhibit metabolism, तो ये बात important है, आप से सवाल पूछा जा सकता है, ज्यान रखिएगा, कहां कहां metabolism होता है, तो हर एक organism में metabolism होता है, अब देखो definition क्या हो गया metabolism का, तो चलो हम बात करें, definition, क्या है, हाँ, आजब जल्दी से, देखो, क्या है, sum total, क्या बात करें, sum total of all chemical reaction occurring in our body, ठेक है, अब यहां से ये बात, चलो, important आ गई, अब वो important क्या है, देखो, क्या दे रखा है, जल्दी जल्दी बताईए, तो देखो, क्या दे रखा है, non living object exhibit meta, क्या है, हाँ, एक मिनट, no non living, ये बात ध्यान रखिएगा, no लिखा है, no non living object exhibit metabolism, that means living में, जब भी ये reaction होगा, तो उसको हम metabolism बोलेंगे, लेकिन अगर non living में ये चीज़ perform कर रहे हैं, तो उसको हम metabolic reaction, and metabolic reaction is not considered as a living, क्लियर है, तो देखो, क्या है, metabolic reaction can be demonstrated outside the body in a free living system में, हम demonstrate कर सकते हैं, आगे देखें, बोल ला है क्या, an isolated metabolic reaction outside the body of an organism performed in the test tube is, अब यहां से बात important आ गई, क्या है, neither living nor non living, ना living ना non living बोल सकते हैं, that means it is considered simply as a metabolic reaction, ठीक, तो अब यहां से जो सवाल है, exceptionally it is a defining, दियान रखिएगा, while metabolism is defining feature of living organism, without exception, आप से पुछा है, बिना exception कौन, isolated metabolic reaction, in vitro, in non living object, but surely living reactions, clear, अब देखो, आगे हम बात करें, next जो आ रहा है, cell organ, यह clear हो गया पुरा, चलो, आगे, यहां पर जो confusion होता है, यही होता है, कि सर ऐसा लिखा है, तो बता ही हम क्या बता है, तो metabolism जब भी बोले, तो living organism, metabolic reaction can demonstrated outside the non living cell or body, ठीक है, but not considered as a metabolism, that is considered as a metabolic reaction, but that reactions are neither considered as a living or non living, clear है, आजो, next हम बात करें, तो अब क्या है, cell organization, तो तो देखो, cell organization is a defining criteria for being living, क्यों, क्योंकि अगर हम और आप अपने बारे में बात करें, तो we are multicellular having trillions of cells, but developed from a single cell, that is zygote, zygote क्या हुआ, multiply हुआ, और rapid mitotic division हुआ, और उसमें hundred trillions of the cell हो गया, clear, तो अब वो क्या है, cell, tissue, organ, organ system और organism बना दिया, clear, तो आजे यह देखे, क्या लिखा भाए, बात करें हम तो, पर क्या है, हाँ, यहां से, hence, cellular organization of the body is a defining feature of life form, कैसे देखे, perhaps the most obvious and technical complicated feature of all living organism is this ability to sense their surrounding or environment and our response to their environmental, क्या है, stimuli, which could be physical, हाँ, अब देखो, यहां से सवाल आप से पूछ सकता है, stimuli मतलब consciousness के बारे में बात कर रहा है, clear, कहां देखो, stimuli, अब यह stimuli physical भी हो सकता है, chemical भी हो सकता है, और biological यह भी एक सवाल बन सकता है, आगे देखिए, we, we, मतलब human, sense our environment through our sense organ, nose हो गया, nose हो गया, ear हो गया, tongue हो गया, और क्या हो गया, यह skin हो गया, यह सारी चीज ने, तो देखिए, the plant अब कैसे करेगा, plant response to the external factors, जैसे light phototropism, water hydrotropism, temperature, थर्मो हो गया, थेक है, तो temperature by loss of water in the form of water vapor, थेक है, transpiration बात करें, other organism, pollutants, it is he, अब यहाँ देखिए, क्या लिखा है, all organism from prokaryotes to eukaryotes, थेक है, can sense and response to the environment, क्योंग, अब जो यह बात आगए, important आवर आपके entrance में सवाल पूछा हुआ है, देखिए, क्या दे रखा है, photoperiod affects reproduction in seasonal breeders, both plant and animals, तो यह सवाल आपके entrance में पूछा हुआ है, और यह बहुत ज़्यादा important, त्यान रखिएगा, आईए, next हम बात करें, all organism handle the chemical entry in there, क्या है, body, जैसे हम क्या है, cosmetic cream लगाते हैं, फिर क्या हो, वो क्या, रख करते हैं, हमारे body में, inter कर जाता है, ठीक है, आईए, all organism therefore are aware of their surrounding, तो aware of surrounding बोला, that means, वो किसके बारे में बोल ला है, consciousness, ठीक है, तो आजो, next हम बात करें, तो वो क्या होगा, human being, ये बात important है, only organism, which, क्या है, who is able to aware of himself, that is, self consciousness, only in, क्या, human, दियान रखिएगा, important बात, तो ये चीज़ के लिए है, consciousness, सारे organism में होगा, लेकिन self consciousness, सिर्फ living, ये, human में होगा, क्लियर, चलो, हम next बात करें, तो वो देखो, क्या है, आईए, consciousness therefore, become the defining property of the living organism, consciousness defining property है, दियान रखिएगा, आईए, क्यों, क्योंकि ये सिर्फ living में होगा, और कैसे कैसे हुआ, हमने आपको बता दिया, लेकिन self consciousness, सिर्फ human में रहेगा, आगे देखी क्या लिगा, when it comes to the human being, it is also more difficult to define the living state, अब देखो, कोमा के बारे में बोलेगा, we observe the patient lying in a कोमा, क्या है, चलो, next हम बात करें, lying in a कोमा, in hospital, थे, virtually supported by machine which replace heart and lungs, the patient is otherwise brain dead, क्या है, brain dead है, the patient, देखो क्या लिगा, patient has no self consciousness, self consciousness, are such patient who never come back to the normal life, वो living होगा, या non living होगा, ये पूछा, तो यहाँ से याद रखिएगा, क्या बूलिएगा, वैसे लोग, क्या होंगे, living, क्या बूलेंगे, living होंगे, important, चलिए आगे हम बात करें, ठीक, तो देखो, अब क्या, in higher classes, you will come to know that all or living phenomena are due to underlying interaction, property of the tissues are not present in the constituent cells, but arise as a result of interaction among the constituent cells, similarly, the properties of the cellular organelles are not present in molecular constituent of the organelle, but arise as a result of interaction among the molecular components, ठीक है, ये सारी चीज़ है, तो देखो, यहाँ से कुछ important नहीं है, आईए, therefore, यहाँ से, क्या है, अब बात करने हैं, जल्दी से देख लीजिए, क्या है, living, ठीक, organism, क्या है, organism are self-replicating, evolving, self-regulating, interacting system capable of response to the external stimuli, clear, ये चीज़ important है, ध्यान रखेगा, next हम बात करें, क्या है, biology के बारे में बोल ला है, क्या है, biology is the story of life on earth, biology is the story of evolution of living organism on the earth, मतलब story और evolution दोनों है, living organism का, all living organism present, past and future are lied to one another by sharing of the common genetic material, हाँ, but varying degree, ये line आपके entrance में पूछा वा है, अभी देखाएंगे, और ये NCRT examplar का भी सवाल है, clear है बच्चों, ध्यान रखेगा, बहुत important है, यहां से, all living organism present, past, future are linked with, clear, क्या है, common genetic material, but varying degree, चलो, important, ध्यान रखेगा, ये सारी चीज़े, यहां तक हमने, क्या है, criteria for being living के बारे में पढ़ा, आगे हम next, जो है, diversity in organism पढ़ेंगे, तो ये part हम यहां पर complete करते हैं, next part में हम आपसे मिलते हैं, जहां पर हम बात करेंगे, diversity in organism, clear, तो ये ध्यान रखेगा, यहां पर सारे NCIT के line हमने आपको important बताया, चलो, next part में मिलते हैं, okay, thank you.